चेक तरियेगा S A N D, Science and Non-Duality और वो जानते हैं उसका आप वेबसाइट पे जाएंगे तो पहले ही शीरसेक ने कहा लिखा Ohm is equal to mc square च्योंकि जब आप non-duality में जाते हैं, अब यहाँ पे आईए Einstein ने जो theory दी, E is equal to mc square मतलब energy mass conversion equation तो non-duality में सिर्फ energy है जब आप mass में आते हैं तो दो चीज़े हैं न, mass and energy but finally, मतलब 1900 से पहले सिर्फ law of conservation of mass था यानि हम मानते हैं एक mass दूसरे में change होता है अब law of conservation of energy है अब energy दूसरे में energy होती है और फिर मैं कहना चाहता हूँ मैं किसी दूसरे में comment नहीं कर रहा हूँ हमारा ही एक मात रंतिम संसकार है जिसमे mass energy में convert करता है